चैत्र नवरात्र, एक तो ये जो प्रतिपदा है, आज अमावस्या है, कल प्रतिपदा है, ये सतयुगादि तिथियों के नाम से जानी जाती है। और अपना हिंदू नव वर्ष भी इसके लिए शास्त्रों ने बताया है, अपना नया वर्ष कल से ही आरंभ होता है। और नवरात्रि का प्रथम दिवस है। तो सनातन संस्कृति में हम सब सनातन धर्मावलंबी लोगों के लिए भगवती की आराधना अति अनिवार्य है। वर्ष में चार बार नवरात्रि पड़ती है, एक चैत्र नवरात्र, एक आषाढ़ में, और एक आश्विन नवरात्र कुंवार के महीने में, एक माघ के महीने में। अमावस्या से प्रतिपदा तक नवरात्रि मानी जाती है। और वैसे प्रत्येक देवी भक्तों के लिए जब भी देवी जी की आराधना करना तो बारह महीनों में अमावस्या की प्रतिपदा से नवरात्रि मानी जाती है। तो भगवती दुर्गाम्बा के तीन स्वरूप, तीन चरित्रों की महिमा दुर्गा सप्तशती में गाई गई है। प्रथम चरित्र, मध्यम चरित्र और उत्तर चरित्र। महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, त्रिगुणात्मिका भगवती से कहा जाता है। देवी जी का नाम है त्रिगुणात्मिका, अर्थात महाकाली जो शक्ति को देने वाली हैं, महालक्ष्मी संपत्ति को देने वाली हैं। शक्ति और संपत्ति है और यदि बुद्धि नहीं है, संपत्ति को हम कैसे अपने जीवन में सदुपयोग करें, तो इसलिए सरस्वती जी की आराधना। तो महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, ये त्रिगुणात्मिका भगवती दुर्गाम्बा की आराधना के लिए नवरात्रि के दिन बहुत अच्छे दिव्य माने जाते हैं। सब लोगों के लिए नवरात्रि में भगवती की आराधना अवश्य करना चाहिए। नौ रूपों में भगवती की स्तुति की जाती है। प्रथमं शैलपुत्री च, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्मांडेति चतुर्थकम, पंचमं स्कंदमातेति, षष्ठम कात्यायनीति च, सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमं, नवमं सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रकीर्तिता। ऐसे भगवती के नामों से भगवती का स्मरण करना चाहिए, आराधना करना चाहिए। का विशेष फल है और कई भक्तों के लिए प्रत्यक्ष प्रमाण भी भगवती दिखा देती हैं। नवरात्रि में जो दुर्गा सप्तशती का पाठ विद्वान ब्राह्मण के द्वारा करवाते हैं तो भगवती सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता, सभी बाधाओं से वो व्यक्ति मुक्त हो जाता है। भगवती स्वयं कहती हैं देवताओं से कि हे देवताओं, नवरात्रि के समय में जो दुर्गा सप्तशती मेरे तीनों चरित्रों का पाठ जो ब्राह्मण के द्वारा करवाते हैं या बैठ कर के पाठ सुनते हैं तो सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेनु भविष्यति न संशय। तो मैं तो सभी सनातन धर्मावलंबी लोगों से कहूँगा कि नवरात्रि ये आराधना का समय है, नियम पूर्वक ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए और भूमि पर शयन करें, अखंड ज्योत जला करके वो भगवती का आराधन करना चाहिए, पूजन करना चाहिए। किसी ब्राह्मण देवता से दुर्गा जी का पाठ करवाना चाहिए। ना हो सके, मजबूरी है, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, क्योंकि ब्राह्मण से यदि हम पाठ करवाते हैं तो ब्राह्मण को पारितोषिक के रूप में संतुष्ट रहें ब्राह्मण, तो दक्षिणा की आवश्यकता है। अब जैसे जिनके यहाँ वो स्थिति सही नहीं है तो वो स्वयं भी अखंड जोत जला करके और दुर्गा चालीसा, और रामायण की चौपाइयाँ हैं कुछ, जिससे भगवती प्रसन्न हो जाती हैं। जय जय गिरिवर राज किशोरी, जय महेश मुखचंद्र चकोरी, जहाँ भगवती सीता जी ने गौरी जी की आराधना की है, इन चौपाइयों का पाठ करना चाहिए। और मैं हमेशा कहा करता हूँ कि अकरणात् मंदम करणम श्रेयः, ये नवरात्रि का बड़ा पावन शुभ अवसर है। हम सब लोगों के लिए भगवती की आराधना अवश्य करना चाहिए। पिछले समय में नवरात्रि में बड़ा संकट का समय आया था। उस समय हमारे भारत के सभी विद्वानों ने एक बात कही थी। पूज्य राजेंद्र दास देवाचार्य जी महाराज सदगुरुदेव भगवान ने कहा कि ये महामारी आदि तो भगवती की आराधना से ही दूर होती है, तो भगवती की आराधना अवश्य करना चाहिए। जब भी नवरात्रि आरंभ हो, आश्विन की हो, चैत्र की हो, ये जो नवरात्रि हैं इसकी नौवीं तिथि के लिए भगवती का नाम सिद्धिदात्री तो है ही, लेकिन इस नौवीं तिथि को रामनवमी के नाम से भी सब लोग जानते हैं।